उत्तर प्रदेश की jhansi जेल में पिछले साढ़े पाँच माह से बंद समाजवादी पार्टी के पूर्व विधायक दीप नारायण सिंह यादव की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। अब उनके खिलाफ एक और मुकदमा दर्ज हुआ है। इसके साथ ही उनके साले बृजेंद्र यादव को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि लेखराज प्रकरण में हाल में ही बृजेंद्र यादव को जमानत मिली थी। अब पुलिस ने उन्हें रंगदारी के एक मुकदमे में गिरफ्तार किया है। साले के खिलाफ 19 मुकदमे दर्ज हैं। रंगदारी वाले मामले में पूर्व विधायक दीप नारायण सिंह यादव को भी नामजद किया गया है। 16 सितंबर 2022 को कन्नौज से पेशी पर आए कुख्यात अपराधी लेखराज को पुलिस कस्टडी से छुड़ाने की कोशिश के मामले में पुलिस ने 19 लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कर किया था। इसके बाद उन्हें जेल भेजा गया था। इसमें पूर्व विधायक दीप नारायण सिंह यादव, उनके साले मोठ निवासी बृजेंद्र यादव समेत अन्य लोग शामिल थे। कुछ समय पहले ही बृजेंद्र यादव को जमानत मिल गई थी। अब रविवार को पुलिस ने उन्हें फिर से kanpur हाईवे पर आरोही गार्डन के पास से गिरफ्तार कर लिया है। उन पर अलग-अलग थानों में 19 मुकदमे दर्ज हैं। लेखराज प्रकरण के बाद 30 सितंबर को मोठ थाना क्षेत्र में सुमित नारायण दागी की तहरीर पर पूर्व विधायक दीप नारायण सिंह यादव, साले बृजेंद्र यादव, खरारे सोनी व पांच अन्य अज्ञात के खिलाफ केस दर्ज कराया गया था। इस मामले में आरोप है कि पूर्व विधायक के इशारे पर बृजेंद्र, खरारे सोनी व पांच अज्ञात लोगों ने सुमित की भूमि पर जबरन कब्जा कर लिया, मना करने पर जान से मारने की धमकी दी और पाँच लाख रुपए की डिमांड की। सुमित का कहना है कि जबकि प्लाट छोड़ने के एवज में पचास हजार रुपये पूर्व में नगद भी ले चुके हैं। फिलहाल पुलिस ने धारा चार सौ सैंतालीस, तीन सौ छियासी, पाँच सौ चार, एक सौ बीस बी के तहत मुकदमा दर्ज किया है। इसके बाद पुलिस ने बृजेंद्र यादव को फिलहाल गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि दीप नारायण सिंह यादव के खिलाफ जो मामले दर्ज हैं उसको लेकर वह जेल में बंद हैं। बृजेंद्र यादव को जो पिछले दिनों जमानत मिली थी उसके बाद से फिर उनकी गिरफ्तारी होने से एक बार फिर दीप नारायण सिंह यादव के ऊपर एक और मामला दर्ज हुआ है, यानी उनके जेल से बाहर आने की और मुश्किलें बढ़ गई हैं। फिलहाल देखना यह है कि अब आगे क्या होता है। Market Samvad की रिपोर्ट, jhansi.